हेलो दोस्तों, मैं जितेंद्र बेनीवाल आपके अपने YouTube channel SK Classes पे आप सभी का स्वागत है। लास्ट वीडियो में हमने दिल्ली सल्तनत के गुलाम वंश को स्टार्ट कर दिया था और हमने पढ़ा था उसमें कुतुबुद्दीन ऐबक, और हमने कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद देखा था आराम शाह कि आराम शाह को हटा देता है गद्दी से कौन? इल्तुतमिश। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं आज इल्तुतमिश के बारे में। तो इल्तुतमिश की बात करें कि इल्तुतमिश था कौन, सबसे पहले यही बात कर लें कि इल्तुतमिश कौन था। तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक का था गुलाम व दामाद। क्या था ये? गुलाम व दामाद था किसका? कुतुबुद्दीन ऐबक का। गुलाम कैसे? कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको अहिलवाड़ के युद्ध के दौरान खरीदा था, तो उस हिसाब से तो होता है ये गुलाम। लेकिन फिर क्या किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने, इसकी शादी अपनी पुत्री के साथ करवा दी थी, फिर ये क्या बन गया था? दामाद बन गया था। बात करें दिल्ली सल्तनत के या गुलाम वंश पे शासन के कौन से नंबर का था ये? तीसरे नंबर का शासक था। तो तीसरा शासक बनता है कौन? इल्तुतमिश, 1210 से 1236 तक। तो अब हम बात करें इसने क्या किया, बात चल रही है यहां पे किसकी? राजधानी की। तो इसने राजधानी कहां पे बनाई? इसने राजधानी बनाई थी दिल्ली। तो कहां राजधानी बनाई इसने? दिल्ली। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी कहां बनाई थी? लाहौर। और इसने कहां पे बनाई? दिल्ली। तो क्वेश्चन क्या आता है कि राजधानी लाहौर से दिल्ली कौन लेके आया? तो कौन लेके आया था? इल्तुतमिश। अब इसने राजधानी बनाई। इसी इसके शासनकाल में एक प्रमुख युद्ध होता है, कौन सा युद्ध? वो युद्ध था तराइन का तीसरा युद्ध। तो आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि बताओ तराइन का तीसरा युद्ध कब हुआ? तो तराइन का तीसरा युद्ध हुआ था कब? 1215 में। यहीं पे बात करें किस किस के बीच हुआ था, तो युद्ध में किस किस ने भाग लिया था? एक तो था यल्दोज और दूसरी तरफ कौन था? इल्तुतमिश।
तो यल्दोज और इल्तुतमिश के बीच तराइन का कौन सा युद्ध हुआ था? तराइन का तीसरे युद्ध। ये युद्ध हरियाणा जीके के लिए भी इंपॉर्टेंट बनता है, एचएससी में भी इसको अक्सर पूछ लिया जाता है। तो तराइन का तीसरा युद्ध, यानी कि तीसरा है तो तराइन के दो युद्ध और हुए होंगे। तो तराइन का पहला युद्ध हुआ था कब? ग्यारह सौ इक्यानवे में। और तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ? ग्यारह सौ बानवे में। अच्छे से एक्सप्लेन कर रखे हैं, आप देख लेना मोहम्मद गोरी वालिया क्लास में देख लेना कि तराइन का प्रथम युद्ध और सेकंड युद्ध किस किस के बीच हुआ, क्यों हुआ और उसके क्या परिणाम निकले। तो अब यहीं पे बात करते हैं, हम आगे बढ़ते हैं। इसी के शासन के काल में क्या हुआ था? जो मंगोल नेता था, बात करें मंगोल नेता कौन था, तो वो मंगोल नेता था चंगेज खान। खान बोल दो या चंगेज खान बोल दो, तो कौन था मंगोल नेता? चंगेज खान। तो इसकी बात करें हम बारह सौ इक्कीस में, बारह सौ इक्कीस में ये मंगोल नेता चंगेज खां है जो हमारी सिंधु नदी है उससे क्या हो जाता है, वापिस चला जाता है। और क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ लेता है कि किसके शासनकाल में मंगोल नेता चंगेज खां भारत की सीमाओं से वापिस लौट गया था, तो किसके शासनकाल में लौटा था? इल्तुतमिश के शासनकाल में। तो अब बात करते हैं ये चंगेज खां था बिना युद्ध करे ही वापिस क्यों लौट गया। तो यहां पे बात करें, इल्तुतमिश का एक मित्र है जो ख्वारिज्म पे शासन चला रहा है, नाम क्या है उसका? उसका नाम है जलालुद्दीन मांगबरनी। क्या है ये इसका नाम? जलालुद्दीन मांगबरनी। तो यहां पे बात करें हम जलालुद्दीन मांगबरनी की, इस पे चंगेज खान ने हमला कर दिया बारह सौ इक्कीस में। और जैसे इस पे हमला होता है तो ये सहायता के लिए आता है किसके पास? इल्तुतमिश के पास। और इल्तुतमिश इसकी सहायता करने से कर देता है मना कि भाई जहां से आया था वहीं चला जा, हमारा कोई जुगाड़ नहीं है मंगोलों से भिड़ने का। तो माना जाता है कि जैसे ही जलालुद्दीन मांगबरनी वापस जाता है और ये बातें बताता है जाके किसको? चंगेज खां को। तो चंगेज खां सोचता है कि इल्तुतमिश तो मुझसे पहले ही डरता है, वो तो पहले ही हारा हुआ है, इसलिए मैं उस पर अटैक नहीं करूंगा। और यहाँ से सिंधु नदी के किनारे से चंगेज खां क्या होता है, वापिस लौट जाता है। कब लौटता है? बारह सौ इक्कीस में। क्वेश्चन पूछ लेते कि कौन सी नदी से लौटा था, तो कौन सी नदी से लौटा था वो? सिंधु नदी से। अब इसके बाद की अगर हम बात करें इसने और क्या कार्य किए, इसने कार्य किया क्या? इसने निर्माण कार्य पूरा करवाया किसका? कुतुब मीनार का। किसका पूरा करवाया था? कुतुब मीनार की क्या थी इसने? चौथी मंजिल बनवा दी। तो इसने पूरा करवा दिया निर्माण किसका? कुतुब मीनार का। इसके बाद इसने क्या किया? इसने टकसालें लगाई किसकी? सिक्के बनाने की। और इसने सिक्के बनाए कौन कौन से? तांबा और चांदी के। कौन से सिक्के बनाता है ये? तांबा और चांदी। और यहाँ पे आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन क्या पूछता है कि इल्तुतमिश के टाइम में शासनकाल में तांबे को क्या कहकर पुकारता था? जो तांबे के सिक्के थे उनको क्या नाम दिया गया था? तो नाम क्या दिया गया था इनको? जीतल। और चांदी की बात करें क्या नाम दिया गया? टका। तो तांबे के तो थे जीतल और चांदी का क्या था? टका। तो किसने बनवाए ये सिक्के? इल्तुतमिश ने। इसके बाद बात करें इसने और कार्य क्या किया? इसने अपने आप को उपाधि दी किसकी? सुल्तान की। किसकी उपाधि दी थी? सुल्तान की। तो पहला दिल्ली सल्तनत का ऐसा शासक जिसने अपने आप को क्या कहा? सुल्तान। वो कौन था? इल्तुतमिश। दिल्ली सल्तनत का पहला शासक जिसने अपनी राजधानी कहां पे बनाई थी? दिल्ली में। कौन था? इल्तुतमिश। इसलिए क्वेश्चन क्या आता है कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कौन है? ये है इल्तुतमिश। तो क्या है ये? वास्तविक संस्थापक। अब यहां पे बात करें हम, इसने और क्या किए? इसने चलाए शुद्ध अरबी सिक्के। कौन से सिक्के चलाए थे? शुद्ध अरबी सिक्के। और उन सिक्कों पे इसने क्या किया? एक तरफ तो सुल्तान और एक तरफ क्या? खलीफा डलवाया। तो एक तरफ क्या लगवाया उन पे? सुल्तान, और एक तरफ क्या मंडवाता है? खलीफा। यहीं पे बात करें हम, एक कार्य और क्या करता है, जब ये शासन करता है तो इसने एक परंपरा स्टार्ट कर दी। वो क्या थी? इसने शुरू कर दिया क्या?
वंशवाद। क्या शुरू किया इसने? वंशवाद। और वंशवाद का मतलब क्या है? राजा का पुत्र राजा। क्या होगा? राजा का पुत्र राजा बनेगा। तो बोला जाता है कि वंशवाद प्रणाली किसने स्टार्ट की थी? तो ये करने वाला कौन था? इल्तुतमिश। तो अब इसके और हम अभियानों की बात करें और क्या-क्या इसने किया है यहाँ पे, तो उनमें नाम आता है कि इसने वंशवाद किया, चलो ठीक है। इसने एक प्रणाली और शुरू करवा दी, वो क्या थी? वो थी इक्ता प्रणाली। ये इक्ता प्रणाली क्या है? सैनिकों को दिया जाता था नगद वेतन, लेकिन इसने क्या स्टार्ट कर दिया उनको देना भूमि। वेतन के बदले अब ये क्या देने लगा? जागीरदारी देने लगा, भूमि देने लगा कि जो भी सैनिक है उनको वेतन नहीं मिलेगा, वेतन की जगह उनको भूमि मिलेगी और वहां पे वो खेती कर सकते हैं और अपनी आय ले सकते हैं। तो इसके बाद की अगर हम बात करें तो ये एक लेके आता है गुलाम को। उससे पहले हम बात करें इसने स्थापना किसकी की? तुर्कान ए चहलगानी की। किसकी स्थापना की इसने? तुर्कान ए चहलगानी। इस तुर्कान ए चहलगानी को हम बोल सकते हैं तुर्कान ए चहलगानी, इसी को बोल सकते हैं चालीसा दल। इसमें था क्या? इसमें सदस्य थे टोटल कितने? चालीस। एक तरफ से हम बोल सकते हैं इसको डायरेक्ट इनडायरेक्ट कि ये होती थी राजा की मंत्री परिषद, जिसमें सदस्य कितने होते थे? चालीस। तो तुर्काने चहलगानी का गठन किसने किया? इल्तुतमिश ने। इसके बाद हम बात करें, ये लेके आता है एक व्यक्ति को जिसका नाम क्या है? बलबन। बलबन को ये खरीद के लेके आता है, गुलाम बना के लेके आता है और इसे लेके आता है और इसे काम देता है किसका? बिस्ती का। मतलब बिस्ती का क्या मतलब है यहाँ पे? पानी ढोने वाला। तो किसका कार्य देता है? पानी ढोने का। लेकिन जो ये बलबन है, है बड़ा ही योग्य शासक।
कैसा शासक है बलबन? योग्य शासक है। तो अपनी योग्यताओं के दम पर ये क्या होता है, धीरे धीरे भर्ती हो जाता है कहाँ पे? सेना में। उसके बाद फिर अपनी योग्यताओं के आधार पर क्या बन गया ये? सेनापति। अब धीरे धीरे ये प्रमोशन करता हुआ आगे बढ़ता है और एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि इल्तुतमिश के सबसे खास लोगों में गिनती होगी किसकी? बलबन की। और सबसे खास व्यक्तियों में गिनती होती है तब बलबन की। तो बलबन को एक पद मिलता है, कौन सा? कौन सा पद मिलता है वो? अमीर ए आखुर। कौन सा पद मिला? अमीर ए आखुर। इस अमीर ए आखुर का मतलब क्या है? शाही अश्वशाला का प्रधान। शाही अश्वशाला का प्रधान। कौन सा पद है? अमीर आखुर। और उसका सदस्य बन जाता है, अध्यक्ष बन जाता है कौन? बलबन। और ये अमीर आखुर किसके ऊपर कार्य करता है? ये कार्य करना स्टार्ट कर देता है तुर्कान चहलगानी के ऊपर। तो अब जो शासन का आधार बनता है वो क्या रहेगा? सबसे ऊपर क्या होगा? राजा होगा, फिर होगा अमीर आखुर, और उसके नीचे क्या होगा? तुर्कान चहलगानी। तो अब हम यहां पे बात करें 1236 की। 1236 में क्या होता है? 1236 में इल्तुतमिश की हो जाती है मृत्यु। किसकी मृत्यु होती 1236 में? इल्तुतमिश की। इल्तुतमिश 1210 में शासक बना और 1236 में क्या हो गया? ये मर गया। अब यहाँ पे बात आती है कि इल्तुतमिश का एक भी योग्य पुत्र नहीं है। तो इल्तुतमिश बोला कि मेरा एक भी योग्य पुत्र नहीं है, तो अगला जो सुल्तान बनेगा वो बनेगी मेरी पुत्री रजिया। रजिया करेगी शासन। लेकिन होता क्या है यहाँ पे, इस इल्तुतमिश का एक दासी पुत्र है रुकनुद्दीन फिरोज शाह। कौन है? रुकनुद्दीन फिरोज शाह। ये धोखे से गद्दी पे बैठ जाता है कब? 1236 में। और इसको कब उतार दिया जाता है गद्दी से? 1236 में ही। और फिर अगला सुल्तान कौन बनता है या कौन बनती है? रजिया। फिर कौन बनती है? रजिया सुल्तान। कब बनती है ये? 1236 में। और कब तक रहेगी?
1240 तक। तो जो नेक्स्ट क्लास होगी वो होगी हमारी किसके ऊपर? रजिया के ऊपर। तो आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और शेयर करें।